हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कि मार्केट का बिहेवियर एग्जैक्टली चल क्या रहा है। ठीक है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि मार्केट किस तरीके से आज दोबारा नीचे आती हुई दिखाई दी और जो लेवल्स दिए गए थे वो लेवल भी कहीं ना कहीं टूटते हुए नजर आए। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आप जाओगे तो आपको यहाँ पर पता चलेगा मैंने यहाँ पर मार्केट STOCK MARKET का आउटलुक दिया था, ठीक है, और उसमें मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से मार्केट बिहेव करती हुई नजर आ सकती है। तो उसी चीज से रिलेटेड दोबारा बातें करेंगे और क्या होता हुआ नजर आया है और कुछ पॉजिटिविटी भी दिखाई देती है, कुछ नेगेटिविटी भी, और एग्जैक्टली करना क्या चाहिए। ठीक है, तो वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे, जानेंगे, बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा, IAMSMALLCAPINVESTOR channel को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें और चीज़ों को सीखने की कोशिश करें। और सीखने के लिए बार बार मैं कहता हूँ जाके वीडियोस देखिए, सीखने का आपको मौका मिलेगा और चीज़ें पता चलेगी किस तरीके से यहाँ पर बिहेव करती हुई नजर आती है। दूसरा, आपको बारीकियां सीखनी है, क्यों क्या कैसे के जवाब चाहिए कि शेयर क्यों भागते हैं, शेयर क्यों गिरते हैं, क्या कब हम आपको लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, क्या, क्या आपको डर जाना चाहिए नहीं, वो सब चीज़ का जवाब देंगे। ओके, उस, आप हमारे कोर्स में जहाँ पर आप basics to advance technical research fundamental, कौन सा शेयर लेना चाहिए, कब लेना चाहिए, क्यों बेचना चाहिए, क्यों खरीदना चाहिए, वो सब चीज़ आपको आंसर पता चल जाएगी। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding, strategy using stock market, online notes. बस क्वेश्चन ये है कि एक बार कोर्स, कोर्स करने के बाद एक साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, खुद ही आपको चीज़ें समझ में आएगी। बाकी double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो और साथ में कोर्स और साथ में काम करना है आपको तो इन्हीं नंबरों पे कॉन्टैक्ट करके साथ में काम भी कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, तो हम यहाँ पर बात करते हैं किससे रिलेटेड, हम बात करते हैं मार्केट से रिलेटेड। तो मार्केट में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अच्छी खासी गिरावट होती हुई नजर आई और सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले आज NIFTY धराशायी होता हुआ नजर आया। आपको पता चलेगा धीरे धीरे करके यहाँ पर NIFTY में गिरावट होती हुई नजर आई। ठीक है, तो NIFTY सबसे पहले ब्रेकडाउन होता हुआ नजर आया, साथ साथ उसके मिड कैप आता हुआ दिखाई दिया। ठीक है, मिड कैप नीचे आता हुआ दिखाई दिया। जब ये सब चीज आ गए तो स्मॉल कैप ने भी यहाँ पर जो, अ, बढ़त बनी हुई थी, जो यहाँ पर पॉजिटिविटी बनी हुई थी, वहां पर उसने भी गवा दिया और वो भी धीरे धीरे नीचे आता हुआ दिखाई दिया। तो अब एग्जैक्टली होता क्या नजर आ रहा है उससे रिलेटेड बातें करने वाले और जानेंगे। ठीक है, तो लास्ट वीडियो में बने रहिएगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले NIFTY ने लेवल्स ब्रेक कर दिए, ठीक है, जो मुझे यहाँ पर पसंद नहीं आया और मुझे लगता है कि यहाँ से अब चीजें और थोड़ी सी ज्यादा गिरती हुई नजर आ सकती है। तो कहाँ तक गिरती हुई नजर आ सकती है, तो मैं आपको कुछ लेवल्स दे रहा हूँ। मुझे लगता है कि यहाँ से बाउंस बैक होता हुआ नजर आ जाना चाहिए इक्कीस हजार छह सौ, ठीक है, और अगर इक्कीस हजार छह सौ को यहाँ पर सपोर्ट की तरह होल्ड कर दे, देता है तो मुझे लगता है कि मार्केट यहाँ तक यहाँ तक तो लास्ट है, ठीक है ना, ये लास्ट समझिए, ये लास्ट एज समझिए, इससे ज़्यादा मुझे मार्केट नहीं गिरता हुआ दिखाई देता। तो यहाँ तक कि मुझे गिरावट नजर आती है और फिर थोड़ा सा कंसोलिडेशन के बाद दोबारा हम ऊपर की तरफ मूवमेंट करते हुए नजर आ सकते हैं। बट अगर याद रखिए यहाँ तक थोड़ा फिर तो नीचे डाउन साइड पक्की है यहाँ तक, ठीक है। बट स्टिल मैं ज़्यादा यहाँ पर नहीं सोच रहा हूँ, मुझे लगता है कि यहीं तक ही मैं यहाँ पर यहाँ तक आएगा और यहाँ से बाउंस बैक हो जाना चाहिए। तो NIFTY 50 का ये रहा। अब एक बार SMALLCAP और MIDCAP की बात कर लेते हैं। तो आपने अगर मेरा वीडियो देखा होगा लास्ट ट्रेडिंग सेशन का, जब मैंने यहाँ पर MIDCAP SMALLCAP Sunday को वीडियो बनाई थी और बताया था, तो आपको बताया था कि ये मेन पॉइंट है, अगर यहाँ से गुजरा तो अच्छी बात है, अदरवाइज मुझे लगता नहीं है कि यहाँ पर आ, फिर तेजी होती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आज वो लेवल इन्होंने यहाँ पर तोड़ दिया है दोबारा। अब क्या, तो अब ये है कि हमें सपोर्ट यहाँ पर नजर आता है, अगर यहाँ पर रुक जाता है गुड है, ठीक है, अच्छी बात है। बट अगर यहाँ पर नहीं रुकता तो चीजें और नीचे आ सकती है, फिर यही एक ज्यादा सपोर्ट दिखाई देता है तैंतालीस हजार पाँच सौ के आसपास। तो अभी सपोर्ट क्या है पैंतालीस तीन सौ, इसके बाद सपोर्ट क्या हो जाएगा तैंतालीस पाँच सौ, ठीक है। तो ये यहाँ पर NIFTY MIDCAP में दिखाई देता है ज्यादा, हाँ इससे ज्यादा गिरावट मुझे दिखाई नहीं देती, ठीक है। हुआ तो फिर थोड़ी बहुत और नीचे आ सकता है, और वो भी आया तो बयालीस पाँच सौ तो लास्ट है ही है। अब आगे और बात करते हैं NIFTY SMALLCAP की, ठीक है। तो NIFTY SMALLCAP की बात करें तो NIFTY SMALLCAP तो पॉजिटिव ही चल रहा था आज, अगर आप मॉर्निंग में भी देखोगे, ठीक है। कोशिश भी कर रहा था कि ना टूट ना गिरे ना गिरे, बट जब सब गिरने लग गए NIFTY ने यहाँ पर, यहाँ पर गिरता हुआ नजर आया, ओके। साथ में यहाँ पर फिर MIDCAP भी आ गया जब, तो इसने कहा कि चलो मैं भी पीछे पीछे आ जाता हूँ, और फिर जब ये पीछे पीछे आया तो इसने एक परसेंट की ज़्यादा बहुत बड़ी गिरावट यहाँ पर दिखा दी। क्या नजर आता है, सबसे पहले तो मुझे यही नजर आता है कि 14390 पे रुक जाना चाहिए, अदरवाइज नहीं रुका तो ये 1411 और सॉरी 14100 और 1400, 14000 और 14100, 14100 और या फिर ये सबसे पहला है कि 14350 के आसपास यहाँ पर रुक जाना चाहिए। तो ये यहाँ पर लेवल्स नजर आते हैं, ठीक है। थोड़ी बहुत गिरावट नजर आती है, बट पॉजिटिविटी कहाँ नजर आती है, पॉजिटिविटी ये नजर आती है कि डेटा एफ आई तो कभी खरीद रहे कभी बेच रहे तो वो इग्नोर करते हैं। <clears throat> मेन है यहाँ पर, यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पर आज भी, ठीक है ना, अच्छा खासा माल टू बिलियन डॉलर का माल यहाँ पर परचेज किया गया, जिनमें से नाइन लगभग one more than one billion dollar यहाँ पर बेचा गया। और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि नेट जो बाइंग है सात हजार चार सौ उनचास करोड़ रुपए की है। तो कहीं ना कहीं जो स्टॉक ज्यादा गिरे नहीं है आज, तो आप उनमें एक बार सोच सकते हो कि यहाँ पर तेजी होती हुई नजर आ सकती है। क्यों? क्योंकि बाइंग हो रही है। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सिंपल ये है कि सब चीज़ अच्छी है, थोड़ी सी अनसर्टेनिटी बनी हुई है और जब अनसर्टेनिटी जहाँ नाम का जो वर्ड होता है ना STOCK MARKET को वो पसंद नहीं आता और इस वजह से यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर पूरे के पूरे इंडेक्सेस शेयर गिरते हुए नजर आते हैं। बट याद रखिए आपको करना क्या है, आपको या तो वेट करना है, अगर आप वेट कर सकते हो कितना, कम से कम तीन से छह महीने। दूसरा क्या, दूसरा अगर आपके पास पैसा है चुपचाप देखना है, ठीक है, बेस्ट कंपनीज है, ठीक है, उन्हें यहाँ पर आप चेक करिए, आपके पास अच्छी कंपनी है आप यहाँ पर चेक करिए और उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल पैसा है तो उसमें <clears throat> धीरे धीरे करके, या फिर जब यहाँ पर गिरावट हो जाए थोड़ी बहुत और धीरे धीरे एक चंक से यहाँ पर बाइंग करना शुरू कर दीजिए। तीन से छह महीने की बात है, तीन से छह महीने बाद दोबारा एक मोमेंटम आएगा और वो मोमेंटम इस शेयर बाजार को और ऊपर की तरफ लेके जाएगा, पीछे जाने नहीं वाले, ठीक है, केवल रास्ता ऊपर की तरफ दिखाई देता है। और याद रखिए जितने भी यहाँ पर जो पीछे जाया जाता है वो एक कदम पीछे लिया जाता है ना, किस लिए, ताकि दो कदम आगे बढ़ाया जा सके। तो इस मोटिव से है ना आपको चीजों को यहाँ पर देखना है और बाय ऑन डिप्स की रणनीति अपनानी है, क्योंकि यहाँ पर पूरी पॉजिटिविटी बनी हुई है जो कि मुझे यहाँ पर नजर आती है, ठीक है, किसी भी तरीके की नेगेटिविटी नजर नहीं आ रही। अच्छा खासा डी आई की तरफ से यहाँ पर बाइंग किया गया है, ठीक है, अच्छी कंपनीज को यहाँ पर चुन के रखिए, ठीक है, रिसर्च करते रहिए क्या करना है कुछ नहीं करना। आज मैं देख रहा था लगभग मैंने छः, यहाँ पर आप अगर मेरा यहाँ पर वॉच लिस्ट देखोगे ना तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा, लगभग लगभग छः, छः सौ मोर देन छः सौ कंपनीज के आसपास से कि मैंने यहाँ पर चार्ट देखे, मुश्किल से मुझे तीन से चार कंपनी नजर आई जो कि यहाँ पर स्विंग ट्रेड के पर्पज से पॉजिटिविटी नजर आई थी। बाकी आ, थोड़े बहुत शेयर ऐसे नजर आ रहे थे जो यहाँ पर बाय ऑन डिप्स करके खरीदे जा सकते हैं, ठीक है ना। अगर आप जानना चाहते हैं कौन से शेयर हैं, ओके, कौन से शेयर में यहाँ पर हमें इन्वेस्ट करना चाहिए, तो आप इन नंबरों पे कांटेक्ट करके ना हमारे साथ जुड़ सकते हो। मैं आपको बताऊंगा कि कौन से शेयर यहाँ पर अच्छे हैं जिनका आज खरीदने पर तीन से छह महीने एक साल का वेट करेंगे तो पैसे बनते हुए नजर आ सकते हैं। तो बेसिक्स टू एडवांस कोर्स भी कराते हैं, इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए। साथ में वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करें और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें। मैं बस ये आपको बताना चाहता हूँ, जो ये गिरावट है टेम्परेरी है और मार्केट को ऊपर जाना है वो परमानेंट है। So thank you so much, God bless.